Hello friends, welcome to our YouTube channel E Bole To English. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं idiom एंड phrases की, जो कि हम लोग उसके origin से याद करेंगे। तो बस आपको स्टोरी ध्यानपूर्वक सुननी है और आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। तो चलिए, हमारा फर्स्ट idiom दे रखा है Meet a deadline, जिसका मीन्स होता है कोई चीज़ समय सीमा में पूरी करना, उसे हम लोग कहते हैं Meet a deadline. और डेडलाइन का मीन्स होता है समय सीमा, तो आप लोग इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए, इसका meaning दे रखा है idiom का, to finish something by or before it is due, यानी कोई चीज़ समय से पहले या फिर कह सकते हैं समय पर पूरी करना, उसे हम लोग कहते हैं Meet a deadline. तो I hope आपको इस idiom का meaning समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं ये idiom बना कहाँ से, इसके पीछे का रीज़न क्या था, इसके पीछे की स्टोरी क्या है, इसका origin क्या है, जिसे हम लोग एक पिक्चर के थ्रू समझेंगे। तो आपको वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो friends, meet the deadline idiom का origin अमेरिका के सिविल वॉर से हुआ था, जिसमें एक जेल के चारों ओर एक बाउंड्री खींची गई थी। जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे, जेल की सीमा के चारों ओर एक बाउंड्री खींची गई थी और उस बाउंड्री के अंदर एक लाइन खींची गई थी। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे पिक्चर में ये लाइन बनी है, एक लाइन वहाँ पर खींची गई थी, जिसे हम लोग idiom में डेडलाइन के नाम से जान रहे हैं। और जब भी कोई प्रिजनर इस रेखा को क्रॉस कर देता था तो वहाँ पर जो जेल के चारों ओर जो गार्ड लगे थे वो क्या कर देते थे, उस प्रिजनर को गोली मार देते थे। तो वहीं से ये idiom हमारा बना था। यानी कहीं ना कहीं अगर कोई भी प्रिजनर अपने दिए हुए टाइम से पहले, जो उसकी डेडलाइन है यानी जो उसकी समय सीमा है उसके पहले उस लाइन को क्रॉस कर देता था, तो वहाँ के जो गार्ड होते थे उस प्रिजनर को गोली मार देते थे। तो I hope आपको इस idiom का origin समझ में आ गया होगा। यानी Meet a deadline का मीन्स हो जाएगा to finish something by or before it is due, या फिर कह सकते हैं to finish work on time, यानी कोई कार्य समय पर पूरा कर देना, उस समय के अंदर पूरा कर देना, तो उसे हम लोग कहते हैं Meet a deadline. और जब भी कोई प्रिजनर उसको समय से पहले क्रॉस कर देता था तो उसे गोली मार दी जाती थी। तो चलिए इस idiom का एक एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। Stay up until midnight to meet a deadline, यानी यहाँ पर ठहरो जब तक जो मिडनाइट है उसकी समय सीमा पूरी नहीं हो जाती है। तो I hope आपको इस idiom का एग्जाम्पल भी समझ में आ गया होगा। यानी यहाँ पर तब तक ठहरो जब तक जो आपकी मिडनाइट है उसकी जो डेडलाइन है यानी जो समय सीमा है वो पूरी नहीं हो जाती है। तो चलिए अब हम लोग अपने नेक्स्ट idiom की बात कर लेते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो हमारा नेक्स्ट idiom दे रखा है The dog days, जिसका meaning होता है साल्ट्री डेज या फिर कह सकते हैं hottest days of summer. Sultry days का मतलब होता है जो उमस भरे दिन होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं साल्ट्री डेज। और जो हमारा नेक्स्ट वर्ड दे रखा है हॉटेस्ट डेज ऑफ समर, यानी जो गर्मियों के सबसे ज़्यादा गर्म दिन होते हैं उसे हम लोग कहते हैं The dog days. तो इस idiom का meaning आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस idiom को हम लोग पिक्चर के थ्रू समझेंगे, यानी इसके पीछे की स्टोरी क्या है। तो friends, the dog days idiom का origin पास्ट की एक घटना से हुआ है, जिसे हम लोग डॉग स्टार, सीरियस या फिर साइरस के नाम से जानते हैं। और आपने कई बार साइरस स्टार या फिर कह सकते हैं डॉग स्टार सुन रखा होगा।
तो चलिए बात कर लेते हैं डॉग स्टार होता क्या है। तो फ्रेंड्स, डॉग स्टार जुलाई से अगस्त तक वर्ष के सबसे गर्म सप्ताह के दौरान सन के साथ उगता है और इसी के साथ सेट होता है, यानी इसी के साथ छिपता है। तो बात करें डॉग स्टार होता क्या है, तो फ्रेंड्स आसमान में सन के साथ या फिर कह सकते हैं जो हमारे स्टार होते हैं वहाँ पर एक डॉग की तरीके वहाँ पर एक स्ट्रक्चर बन जाती है, जिसे हम लोग साइरस, डॉग स्टार या फिर सीरियस के नाम से जानते हैं। और ये जो स्ट्रक्चर बनती है ये अगस्त से हमारे जुलाई से अगस्त मंथ के बीच में बनती है। और जब ये स्ट्रक्चर बनती है उस टाइम के दौरान कह सकते हैं पृथ्वी पर बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है और जो दिन होते हैं वो उमस भरे होते हैं। तो इस Idiom का भी origin यहीं से हुआ था। और ऐसा माना जाता है कि जो डॉग स्टार की गर्मी है वास्तव में सूरज की गर्मी के साथ मिलकर इस अवधि के दौरान और ज़्यादा गर्मी उत्पन्न कर देती है। यानी कहीं ना कहीं डॉग स्टार जो हमारा है कहीं ना कहीं सन के साथ उग रहा है और सन के साथ छिप रहा है, तो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा क्या कर देगा, पृथ्वी पर गर्मी पैदा कर देगा। तो इस Idiom का भी origin यहीं से बना था, यानी the dog days, dog days हमारा कहाँ से आया, डॉग स्टार से आया। और डॉग स्टार क्यों आया, क्योंकि ये धरती पर बहुत ही ज़्यादा गर्मी पैदा कर रहा है, उमस पैदा कर रहा है। तो I hope आपको इस Idiom का origin समझ में आ गया होगा। यानी जो हमारा Idiom दे रखा है The dog days, यानी महीनों, जो महीने के जो कुत्ते हैं, तो कहीं ना कहीं महीनों का कुत्ता जो है कहीं ना कहीं कैसा दिन है, बहुत ही ज़्यादा गर्म दिन है। और उस दौरान कह सकते हैं हम लोग जो कुत्ते होते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा गर्मी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि गर्मी में कुत्ते बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं बेकार हो जाते हैं। तो I hope आपको इस Idiom का origin समझ में आ गया होगा। यानी द, जो The dog days है, यानी कहीं ना कहीं क्या है, द डेज ऑफ समर है, या फिर कह सकते हैं the hottest days of summer है, या फिर कह सकते हैं साल्ट्री डेज है। तो चलिए इस Idiom का एक एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। During the dog days of summer people prefer to remain indoors and go out as little as possible. यानी कह सकते हैं गर्मियों में जो कुत्ते के दिन होते हैं उस दौरान लोग घर के अंदर रहना पसंद करते हैं और जितना संभव हो सके उतना कम बाहर जाते हैं। तो कहीं ना कहीं उस दिन बाहर क्यों कम जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा साल्ट्री डेज हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा हॉटेस्ट डेज हो रहे हैं। तो I hope आपको इस Idiom का origin और इसका जो एग्जाम्पल है पूरा समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।